Cut, cut.
Okay then, I'll take that one.
इतनी प्यारी कोकोनट की
I just had Marks and Spencer cake. Very nice. Thank you.
इतनी प्यारी कोकोनट की स्मेल आ रही मम्मी का फेवरेट है कोकोनट।
Mm.
अस्सलाम वालेकुम, होप आप सब ठीक होंगे, मज़े में होंगे। On your full demand today मैं लेके आई हूँ केक की रेसिपी और मैं कहती हूँ कोई सा भी केक बना लें, बेसिक जो है वो रेसिपी यही है और सबकी सेम होती है, बहुत इजी है। साथ साथ टिप्स दूंगी कि फ़्लावर्स को लंबे अरसे तक कैसे आप फ्रेश रख सकते हैं। तो आइए बनाते हैं केक। केक के लिए आपको चाहिए ये सारे इंग्रेडिएंट्स। बटर ले लें, कोई सा भी ले लें, मार्जरीन ले लें या लरपैक ले लें, फ्री रेंज एग्स होने चाहिए, कोको पाउडर आपके पास होना चाहिए, किसी भी मार्केट का जो है वो चलेगा, सेल्फ़ रेजिंग फ्लावर और शुगर। तो सबसे पहले जी सेल्फ़ रेजिंग फ्लावर ना भी हो तो आप प्लेन फ्लावर भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर टिन मैंने कर लिए हैं जी लाइंड ग्रीस प्रूफ पेपर के साथ, अवन ऑन कर दिया है ताकि प्री हीटेड अवन जो है वो रेडी रहे। उसके बाद जी मेरी जो स्केल थी डिजिटल उसकी बैटरीज ख़त्म हो चुकी थी तो मैंने ये अपनी पुरानी स्केल निकाली। अब ये रूल ये है जितने अंडे होंगे उतनी बाकी चीज़ें डलेंगी। अंडों का वेट जो है सबसे पहले आपने मेजर किया, उसके साथ जो है जितने अंडे थे उतना ही आपने शुगर डाल दिया। कास्टर शुगर चाहे तो यूज़ कर लें, मैं तो अब कास्टर शुगर नहीं यूज़ करती क्योंकि इलेक्ट्रिक मिक्सर जो है वो इसी में ज़्यादा देर तक मिक्स कर लेती हूँ, तो नॉर्मल शुगर चली गई इसके अंदर और साथ साथ मिक्स हो रही हैं चीज़ें। जब तक ये जाता है फिर चलेगा जी बटर। अगर आप कभी-कभी बनाते हैं तो बटर बहुत अच्छा है, लेकिन मेरा तो बहुत ज़्यादा केक बनता है तो मैं भी ये जो ऑलिव ऑयल वाली जो है मार्जरीन, इसके अंदर ऑलिव ऑयल और बटर स्प्रेड किया होता है, ये डाल लेती हूँ। ये कुछ अच्छी रहती है, थोड़ी हेल्दी भी है और जी ये लाइट भी मिलती है। और ये साथ में चला गया। अगर हाथ से आप लोग विस्क कर रहे हैं, इलेक्ट्रिक मिक्सर नहीं है, तो फिर आपने जो है वो बटर और शुगर पहले स्टार्ट करनी है, उनको मिक्स करना है, नहीं तो ये भी सारी रेसिपी ठीक है। इसके बाद जी ये सेल्फ़ रेजिंग फ्लावर है। अगर आप प्लेन फ्लावर यूज़ करना चाहें तो उसके लिए रूल ये है, टू एग्स के लिए आपने हाफ़ टी स्पून डालना है और फोर अंडों वाला बड़ा केक हो तो आपने बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा का फुल जो है वो टी स्पून भर के डालना है। तो उसके बाद जी वो चला गया अंदर। ये जो कोको पाउडर है उसका भी हंड्रेड जो है वो ग्राम आपने डालना है अगर आपके पास फोर एग्स हैं, और अगर आपके पास थ्री एग्स हैं तो थोड़ा सा कम कर लें। एवरी जो है वो अंडे के लिए ट्वेंटी फाइव ग्राम जो है वो इसका रेशो होना चाहिए। और जी इसको थोड़ा सा आपने स्ट्रेनर के साथ डालना है ताकि छोटे छोटे बिट्स ना इसके रह जाएं। इसी तरह अगर आप फ्लावर भी डालना चाहें तो इसी तरह आपने ये जो है वो यूज़ करनी है छलनी, ताकि ये बड़ा अच्छा जो है वो सॉफ्ट सा केक बने। मैं इसको थोड़ा ज़्यादा मिक्स कर लेती हूँ, इसलिए मैं जो है वो सारी चीज़ें सीधी ही डाल देती हूँ। अब अगर आपका केक मिक्सचर थोड़ा सा सख्त है तो आपने मिल्क डालना है इसमें और उसकी कंसिस्टेंसी सॉफ्ट कर लेनी है।
तो जी मेरे पास टू एग्स का केक हो तो ये सबसे छोटे वाले टू सैंडविच टिन होते हैं, वो इनफ हैं, लेकिन तीन अंडे थे इसलिए मैंने तीसरा लिया। इसी तरह जो बड़े वाले होते हैं वो चार अंडों के केक में चले जाते हैं, जो बड़े सैंडविच टिन होते हैं, आप उसमें दो half and half equal amount में डाल के डाल दें। अवन जो है उसमें भी 180 डिग्रीज़ पे जो है छोटा केक होगा तो आपने 170 उसको कर देना, प्री हीटेड आपने पहले 180 पे ही करना है और 10 टू 12 मिनट्स के लिए रख देना है। उसके बाद फिर आपने ये देखिए फॉक से चेक किया, जब फॉक क्लीन से निकल आया तो ये टिन जो है वो अब इसमें आपने पाँच से पंद्रह मिनट तक इसको रहने देना है, इसको जल्दी से नहीं निकालना। और ये मेरे पॉट्स किसी ने पूछा था रेड वाले, ये बहुत पुराने हैं, मैंने डेबनम से लिए थे तब स्टोर ओपन था और ये पूरा सेट था। अब इसका बनने लगी है जी ऊपर से जो आपने इसकी आइसिंग करनी है। आइसिंग जो है बहुत तरह की होती है, मेरी पेज पे रेसिपीज़ हैं, लेकिन ये मेरे बच्चे बड़े शौक़ से यूज़ करते हैं। इसमें चॉकलेट जो है मिल्क चॉकलेट और फुल जो है डबल जो है वो क्रीम जाएगी इसके अंदर। बस आपने इसमें इतनी चॉकलेट डालते जाना है कि अपना जो आपका डिज़ायर कलर है वो आ जाए। मुझे थोड़ा सा डार्क पसंद है तो मैं साथ साथ डालती जा रही थी और चेक करती जा रही थी ताकि अच्छा सा डार्क सा चॉकलेट का कलर इसके अंदर आ जाए और इसको थोड़ा सा थिक कर लेना है ताकि जब आ, इसके आप ऊपर डालें तो थोड़ी देर बाद सेट हो जाए। बहुत पतला नहीं रहने देना, इतनी कंसिस्टेंसी इसकी आपने रखनी है और उसके ऊपर लगाने के लिए। तो जी जब केक जो है वो बड़ा इसके इमोशंस हर्ट नहीं करने, आपने टिन में रखने के बाद जब आपने ये निकालना है तो आपकी विंडोज़ और जो है डायरेक्ट हवा इस पर ना पड़े, क्योंकि ये इसकी मॉइस्ट जो होती है इसके अंदर वो ख़त्म हो जाती है और केक जो है वो अंदर तक जिसका जो फ्लेवर है वो थोड़ा सख्त सख्त सा आपको जैसे टेक्सचर फील होता है। इसीलिए केक को बड़ा ही जेंटली हैंडल करना होता है। आसान बहुत है, लेकिन बस आपकी जो है वो आपको जैसे ही आपको आपके हाथ में इसकी रेसिपी चढ़ जाती है तो आंखें बंद करके बगैर मेजर किए मैं तो वो कप्स जो है वो यूज़ कर लेती हूँ, उससे भी बन जाते हैं। टू अंडों का केक है तो हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, फोर कहते हो वो कप टू हंड्रेड फिफ्टी का जो बड़ा होता है वो सारी चीज़ें उसमें चली जाती हैं। लेकिन बिगिनर्स के लिए यही आप इसी पे स्टिक रहेंगे जो मैं आपको दिखा रही हूँ रेसिपी। तो जी ये देखें जो टिन होते हैं जिस तरह टू टीयर केक होता है, जैसे टू फ्लोर वाला, थ्री फ्लोर वाला, वेडिंग वाला, वो भी इसी तरह जो बड़ा टिन होता है वो नीचे डाल देते हैं बड़े साइज़ वाला, उससे छोटे वाला उससे ऊपर, उससे छोटे वाला उससे ऊपर, तो इस तरह से ये बन जाते हैं जी। और जो साइडों पे एक्स्ट्रा आइसिंग बची है वो अच्छे से आपने मिक्स कर लेनी है, इसके स्पून के साथ कर लें, किसी तरह भी कर लें, तो फाइव मिनट्स में ये सेट हो जाती है और केक जो है वो रेडी होता है। तो यहाँ पर जी आ, मेरे बच्चे बहुत शौक़ से ये केक खाते हैं, तो मेरे लिए मेरे तो हर एक वीक में दो दफ़ा तो ये बन जाता है लाज़मी। और मैं तो आपको जैसे मैं मेजर किए बगैर ही बनाती हूँ। यहाँ पे मेरा बेटा जो था वो उसको मैंने चाय बना के दी और केक बना के दिया, तो क्योंकि ये उसका फेवरेट तो सबसे पहले वो खुद ही काटता है और ख़ुद ही लेके जाता है। फ्रेश फ्रेश जैसे गरम गरम ये मैं डालती हूँ तो उसको गर्म बहुत पसंद है, ठंडा किए बगैर वो कहता है कि मम्मा मुझे गर्म अच्छा लगता है। इसी तरह से फ़ौरन से आप सर्व करें ना ऐसे तो थोड़ा थोड़ा गर्म इसके ऊपर ये जो होती है इसकी आइसिंग तो बहुत मॉइस्ट और बड़ा ही मज़े का बनता है। और आप ज़रूर ट्राई करें और मुझे जिस जिसने मुझे मैसेज करके बताया था तो मुझे आप ये ट्राई करके रेसिपी और मुझे आप मैसेज में प्लीज़ बताएं कि आपको कैसी लगी।
Wow, chocolate cake. Is this for me?
No, it's for children.
Can I have some?
Okay, have a little bit.
Thank you.
Only little bit.
About this much?
No.
That's my portion.
No.
That much?
Not a gigantic portion, like a little normal people. क्या कहते हैं normal human beings.
Okay then, I'll take that much. ज़्यादा नहीं chocolate डाल दी इसमें, looks a bit black.
It's uh, it looks really moist. इसमें आ रही है कैमरे में ज़्यादा Chocolate, वैसे थोड़ा अच्छा beautiful जो है वो test है।
Mm-hmm. Taste इसको taste
ब्राउनी जो है ना वो ज़्यादा हो जाती है फिर
uh,
सावर। बताओ
it's really soft. It's just like Marks and Spencer cake. Very nice. Thank you.
M N S का ना, जैसे M N S की Bakery है।
Mmm, exactly.
It's really nice. तो जी नेक्स्ट टर्न थी जी ये कोकोनट का जो केक था जो मेरी Mother In Law की बर्थडे पे मैंने बनाया था। ये देखें जी बेसिक रेसिपी सेम है। चार मैंने बड़े लार्ज अंडे लिए हैं। सेल्फ रेजिंग फ्लावर अगेन अगर आपके पास ना हो तो प्लेन फ्लावर यूज़ कर लें, साथ में शुगर और ये पीछे डेसिकेटेड जो नेटको वालों का मेरे पास पड़ा था बॉक्स कोकोनट का वो गया। सबसे पहले मैंने अंडे डाले, जितना वेट अंडों का था उतनी ही शुगर उसमें डल गई। ये देखें ना बेसिक रेसिपी बिल्कुल सेम है, उसी तरह बटर उतना डाल दिया डाल दिया और साथ साथ वो मिक्स होता गया। तो अगेन हाथ से भी आप कर सकते हैं, कोई मसले वाली बात नहीं है। अब सारी चीज़ें डालने के बाद सेल्फ रेजिंग फ्लावर, अगर प्लेन फ्लावर यूज़ करें अगेन टीस्पून जो है वो आपने डाल देना है उसका बेकिंग सोडे का और बेकिंग पाउडर का। तो जी ये चला गया इसके अंदर। अब इसको मिक्स कर दिया अच्छी तरह। जब सारी चीज़ें मिक्स हो गई, कोकोनट भी जो है वो मैंने हंड्रेड ग्राम इसमें डाला था डेसिकेटेड कोकोनट। और इसकी जो एग्स की स्मेल होती है इसके अंदर, इस केक के अंदर, क्योंकि विक्टोरिया स्पंज केक भी बिल्कुल ऐसी रेसिपी बनती है, उसमें बस आपने कोकोनट नहीं डालना और आपने डाल देना है वनीला एसेंस, क्योंकि वनीला का जो फ्लेवर है उससे एग्स की स्मेल बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। और ये हलाल वर्जन भी अवेलेबल होता है वेजिटेरियन वाला। तो जी इस तरह से टिन बड़े वाला स्क्वायर ट्रे मैंने रेडी की थी। विक्टोरिया स्पंज केक हो विदाउट कोकोनट, वो भी यही रेसिपी है। वो आपने दो टिन में उसी तरह जिस तरह चॉकलेट केक बना था उसी तरह ही आपने दो टिन में डाल देना है और उसके मिडल में लगा देनी है आपने जैम, वो आगे चल के मैं आपको दिखाऊंगी। और ये पूरा एक ट्रे मैंने रेडी की थी और इसको भी हंड्रेड एटी पे आपने तकरीबन fifteen to twenty minutes depending on the different sizes of oven. छोटे ओवन में जल्दी बन जाती हैं चीज़ें, बड़े ओवन में थोड़ा सा मिनट जो है ऊपर नीचे हो जाते हैं। तो इसके ऊपर ये जो हमने थोड़ा सा सिरप इसका रेडी किया था, इसके लिए मैंने हाफ़ कप शुगर ली थी। आ, मम्मी जो है ना उनका बर्थडे थी तो वो बड़ी उनको डायबिटीज़ नहीं है और वो शुगर ज़्यादा पसंद करती हैं, इसलिए मैंने केक में पूरी शुगर डाली थी। लेकिन अगर आप नॉर्मल बना रहे हो तो केक में थोड़ी सी एक दो चम्मच शुगर कम कर दें, क्योंकि इस तरह से हाफ़ कप शुगर और एक कप पानी डाल के थोड़ा सा कलर आपने डाला।
और ये केक उतनी देर में बन गया था जब तक मेरा सिरप बना। बस ठीक बिल्कुल नहीं करना उसको उसको बस शुगर और अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए पानी। तो इस तरह से ये देखें, टिन के अंदर से निकालना भी नहीं है इसको अभी और इसको आप बेशक ओवरनाइट ही छोड़ दें इसको, लेकिन टू आवर्स तो आप इसको छोड़ें छोड़ें। तो ये आपने फॉक के साथ इसके ऊपर छोटे छोटे से होल किए हैं और ये जो सारा सिरप था आपका शुगर वाला उसके ऊपर डल गया और साथ ही फिर आपने फ़ौरन ही जो कोकोनट इसके ऊपर भी डाल देनी है ताकि इसका अच्छे से फ्लेवर जो है वो गरम गरम नीचे स्पंज और साथ में सिरप के साथ आ जाए। तो बड़ी प्यारी यहाँ पे मैं कहती हूँ स्मेल थी इसकी।
देखिए जी केक कितना इतनी प्यारी कोकोनट की स्मेल आ रही है। मम्मी का फेवरेट है कोकोनट वाला केक। तो केक अब रेडी है। अब मैंने सिर्फ थोड़ा सा टाइडी वगैरह करना है, समोसे थोड़े से रह गए हैं पूरे करने वाले, वो बनाने हैं।
तो जी हस्बैंड का रिव्यू अगेन केक बहुत अच्छा टेस्ट था।
ना ये मैंने अपनी खुद की रेसिपी है। <laughs>
This is really nice. The sponge is so moist and it's so soft, and you can the the, the coconut flavor is not too much. It's very subtle. Amazing.
बहुत मज़े का है ना, लगता है, देख के लग रहा था मुझे बहुत अच्छा है।
Mm. That's for today. That's for tomorrow. <laughs> That's enough for me. Thank you.
तो जी नेक्स्ट विक्टोरिया स्पंज केक, लेकिन उसके साथ साथ बड़ा ही इंपॉर्टेंट मेरी Mother In Law का जो हमने मेरी लास्ट वीडियो थी उस पर बड़े अच्छे मैसेज आए थे। Thank you so much अच्छे मैसेजेस का। लेकिन कुछ ऐसे मैसेजेस भी थे जिसमें एक दो लिखा हुआ था कि आपने जो है वो शो ऑफ किया है। तो मैं आपको ये सब बताती चलूँ कि मैं इतने टाइम से इस पे हूँ और या जितना मैं अपने इन लॉज का कर रही हूँ इस वक्त, ये सिर्फ़ एक परसेंट था, उसमें से नाइन्टी नाइन परसेंट मैंने नहीं दिखाया। अगर इस तरह से मैंने व्यू लेने होते तो मुझे लगता है कि अब तक बहुत आगे मैं जा चुकी होती है, लेकिन मेरा ये कंटेंट है ही नहीं, मेरा बिल्कुल डिफरेंट कंटेंट है। लेकिन बहुत ज़रूरी है आजकल की बच्चियों के हवाले से, क्योंकि जिस तरह के मैसेजेस मुझे आते हैं, जिस तरह की मैं तो इंटरफेयर ही नहीं अब करती। अब तो मैंने कहा मैंने आपके पर्सनल मैसेजेस, आपकी पर्सनल लाइफ में मैं इंटरफेयर नहीं करूँगी, क्योंकि मुझे नहीं पता कि बहुत बेटियों के मैसेज थे कि हमारे घर टूट रहे हैं, हम जो छोड़ना चाहते हैं। इवन इन लॉज के साथ रहना तो बड़े दूर की बात है, अपने हस्बैंडों को भी आजकल जो है वो बच्चियाँ बर्दाश्त नहीं कर रही, पेशेंस लेवल बहुत कम है। अगर आप कुछ अच्छा काम कर रहे हैं तो उसमें से थोड़ा बहुत एक परसेंट आपने अगर दिखा दिया हंड्रेड परसेंट में से, तो मुझे ये लग, नहीं लगता कि ये गलत है। प्लीज़ कमेंट में करके आप भी मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि ये अच्छा चीज़ दिखानी बहुत ज़रूरी है आजकल मोटिवेशन के लिए। और ये साथ साथ ये देखिए मैं फ़्लावर्स का आपको दिखा रही थी कि इनको लंबे अरसे तक कैसे हम सेफ़ रख सकते हैं। बस नीचे से आपने इसको तकरीबन वन टू टू इंचज़ जो है वो काटना है डायगनली। उसके बाद हर रोज़ पानी चेंज करना है। ये फूड की जो फूड होती है फ़्लावर्स की ये डाल दी और आपने इसको धूप से दूर किसी ठंडी जगह पे अपने घर में इसको रखना है। तो ये इस तरह लंबे अरसे तक चल जाते हैं और फ्रेश भी रहते हैं। तो तो जी बात हो रही थी किसी के साथ अच्छा बर्ताव करने की, बेशक वो आपके घर वाले हों बाहर वाले हों, हमेशा वैसे शुरुआत घर से करते हैं, बाहर अच्छे होने का कोई फ़ायदा नहीं है। और मेरी अम्मी कहती होती थी कि कोई काम अल्लाह के लिए भी करने चाहिए, बग़ैर किसी उससे मत ये एक्सपेक्ट ये कि आपको वो बदले में क्या आपको मिलेगा। तो अल्लाह के लिए अजर जो है वो अल्लाह की ज़ात देने वाली है, इंसान की तो औकात ही नहीं है कि वो किसी को कुछ दे दे। तो मैं ये कंटिन्यू करूँगी इंशाल्लाह अपनी नेक्स्ट वीडियो में भी। तो अल्लाह हाफ़िज़।